बेलकम गाइज मेवी जे आप देहरो धनसिंग पर इस टेडिशनल गाइज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि छत पर सब्दी कैसे होगा है जिसे गाइज ओक धनिया हो गया कद्दू हो गया लोकी हो गया या टमाटर हो गया तो गाइज आप लोग इसक्रीन पर देख पार होगे मैंने एप क्रेट रखी हुई हैं तो अपनी छत पर भी लगा सकते हों गार आपके पास नीचे जो पोई जमीन वगयरा खाली नहीं पड़ी है तो वह वाँ कर सब्दी लगा ना चाहते हैं तो सब्दी लगा ना चाहिTE से खास निकालने के लिए इसे घास निकाल देते हैं तो यहांपर देख पा रहे होंगे आप लोग टो ले लेना ये तो हमने मचली आली क्रेट ले रखी है और उसमें आपको मिट्टी डाल लेना है मिट्टी बढ़िया करके डालें जो उप जाओ मिट्टी हो काली मिट्टी और उसके बाद यहां पर क्रेट देख पा रहे होंगे आप लोग यह रही क्रेटे हैं तो हमने कई क्रे देख पा रहे होगे, यह हमने बासों को लगा रखा है जैसे ही बड़े हो जाएंगे तो यहाँ पर जो है थोड़ा बेना करके यहाँ पर लगा देंगे जो उस पर जो है मतलब पौंड जाएंगे यह जो लोकी हैं, कद्दु हैं टमाटर वगेरा तो इसकी विवास्ता हमने इसको इस तरह से बना रखी है तो आप लोग देख पा रहे होंगे तो गाईज इसके लिए हमने जाली भी तयार कर रखी देख पा रहे होंगे यहाँ पर बढ़िया से टमाटर, लोकी, कद्दू और सब कुछ उख जाएगा तो गाईज आप भी उगाना चाहते हैं तो हमने आपको बता दिया है कि आपको करेट लेनी पड़ेंगे करेट में बढ़िया उप जाओं मिट्टी लेके और उसमें हमें जो भी लगाना है माननों लोकी लगाना है तो लोकी के बीच डाल देना है अलकी मट्टी के लिए रखना है उसके बाद जब उग जाएं बढ़िया करके उसमें पानी डालते रहना है दूसरे तीसरे दिन और थोड़ा खाद बढ़िया जो भी बढ़िया है थोड़ी थोड़ी डाल दें तो और बढ़िया चलेंगे पौने बोदें तो गाईज इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए लेके आएंगे जिसमें हम आपको बताएंगे कि यहाप अपनी छट पर फूल कैसे लगाएं और गाईज फूल लगाके आप जो भी पूजा होजा के लिए करते हैं अन्नवाद